Mendel's experiment. इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे जो भी एक्सपेरिमेंट मेंडल किए थे उसमें कौन-कौन से जो टर्म हम लोग यूज़ करेंगे उसके बारे में पढ़ेंगे। पेरेंटल generation क्या है? He crossed a tall pea plant with dwarf pea plant, ठीक है। This two plants were considered as the parental generation, या फिर इसको पी generation भी बोलेंगे। तो यहाँ पे मेंडल जो है दो पी प्लांट को लिए, एक टॉल और एक डॉर्फ, ठीक है, और इस दोनों के बीच में क्रॉस करवाएँगे तो इसको हम लोग बोलेंगे पेरेंटल generation, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं फर्स्ट फिलियल generation. ये क्या है? The generation that was produced by crossing this two was called first filial and F one generation, ठीक है। फर्स्ट फिलियल generation कहने का मतलब जो पेरेंटल जो प्लांट हुआ उसमें के बीच में अगर हम लोग क्रॉस करवा रहे हैं, और यहाँ पे क्रॉस वर्ड हम पहले भी बताए हैं जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए यूज़ करेंगे, तो जो भी प्रोड्यूस होगा प्लांट उसको हम लोग बोलेंगे F one generation, ठीक है। और सेकेंड फिलियल generation या फिर F two generation किसको बोलेंगे? When F1 plant cross themselves, the generation that was produced was called second filial generation. Means F1 plant means F1 में जो भी प्लांट प्रोड्यूस्ड होगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाद उसको आपस में क्रॉस करवाएँगे, उसके बाद जो प्लांट प्रोड्यूस होगा या फिर जो generation आएगा उसको हम लोग बोलेंगे F two generation, ठीक है, या फिर सेकेंड फिलियल generation. तीसरे स्लाइड में देखेंगे कि नोटेशन मेंडल एक्सपेरिमेंट में क्या-क्या यूज हुआ था, मीन्स मेंडल जो है कौन से नोटेशन को हम लोग यूज किए थे। तो <clears throat> the dominant trait is represented by capital letter, example tallness represented by capital T and dwarfness represented by small T, ठीक है। किसी भी एक्सपेरिमेंट को लिखने का एक तरीका होता है, तो मेंडल जो यूज़ किए उसी को यहाँ पे समझना है हम लोगों को। तो टॉलनेस जो था वो डोमिनेंट कैरेक्टर था, टॉलनेस हो या फिर कोई भी कैरेक्टर हो, अगर डोमिनेंट कैरेक्टर रहेगा तो उसको कैपिटल लेटर से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे, अगर वो रिसेसिव कैरेक्टर रहेगा तो उसको स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे टॉल जो है वो डोमिनेंट कैरेक्टर है, इसलिए इसको हम लोग कैसे दिखा रहे हैं, कैपिटल टी से। और डॉर्फनेस जो था वो कैसा कैरेक्टर है, रिसेसिव कैरेक्टर है, इसलिए इसको हम लोग स्मॉल टी से दिखाएँगे। If tallness due to a pair of alleles, it is written as capital T, means capital दो बार टी लिखेंगे, ठीक है। अगर जो है प्योर फॉर्म, कहने का मतलब डोमिनेंट कैरेक्टर है, तो ये अगर दोनों अलग-अलग भी रहेगा तो भी वो टॉल प्लांट रहेगा। तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं होमोजाइगस कंडीशन, अगर दोनों कैपिटल टी है, ठीक है। नीचे जो लिखा हुआ है if tallness due to only one dominant allele it is written as capital T And small t and this condition is called heterozygous condition, ठीक है। तो अगर जो है टॉलनेस जो है सिर्फ एक डोमिनेंट एलील के कारण होगा तो हम लोग कैसे दिखाएँगे उसको, एक कैपिटल टी और स्मॉल टी, और इस कंडीशन को हम लोग बोलेंगे हेट्रोजाइगस कंडीशन। यहाँ पे ये चीज़ भी समझना है हम लोगों को कि होमोजाइगस और हेट्रोजाइगस कंडीशन क्या है। होमो मीन्स सेम और हेट्रो मीन्स डिफरेंट, ठीक है। तो अगर दोनों एलील जो है कैपिटल है मीन्स ये डोमिनेंट कैरेक्टर है, तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं होमोजाइगस कंडीशन। अगर एक कैपिटल है और एक स्मॉल है तो ये हुआ डिफरेंट एलील, ठीक है। तो ये कंडीशन जो होगा इसको हम लोग बोलेंगे हेट्रोजाइगस कंडीशन, ठीक। तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस में मेंडल ने ये कैपिटल टी और स्मॉल टी को यूज़ किए और इस एक्सपेरिमेंट को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you.